फ्रेंड्स, इस ऑनलाइन इंग्लिश क्लासेज में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम lesson number three third thoughts पुनर्विचार पढ़ेंगे। स्टूडेंट्स, इसको पढ़ने से पहले मैं आपको इसकी कहानी के बारे में बताऊंगा। स्टूडेंट्स, ये Third Thoughts शीर्षक एक हास्यपूर्ण शब्द निर्माण है जो मुहावरे सेकेंड थॉट्स से उत्पन्न है और जिसका अर्थ होता है पुनर्विचार करने के पश्चात प्राप्त एक विचार या संकल्प। स्टूडेंट्स, ये वृतांत पैसे के लिए मानवीय कमजोरी पर एक व्यंग्य है और ये मानवीय कमजोरी को उजागर भी करती है कि किस प्रकार से जहाँ पैसा सम्मिलित होता है वहाँ मनुष्य की ईमानदारीपूर्ण भावनाएं और नैतिक रूप से प्रशंसनीय आदर्श शीघ्र ही लुप्त हो जाते हैं। मानव मूल रूप से स्वार्थी तथा भौतिकवादी है और पैसे के लिए अपने दैनिक सामाजिक व्यवहार में अपने आदर्श विचारों पर सोच विचार कर सकता है, पुनर्विचार कर सकता है और यहाँ तक कि उन्हें बदल भी सकता है। ये Third Thoughts नामक निबंध हमें व्यावसायिक मनोविज्ञान तथा व्यापार व वाणिज्य के क्षेत्र में मनोविज्ञान को समझने की गहरी अंतर्दृष्टि देता है, जहां भावुकता व्यापारिक सफलता के विपरीत होती है और क्रय करना व विक्रय करना व्यापारी व ग्राहक के बीच एक स्पष्ट विषय होता है। व्यापारी तो इतनी अधिक कीमत बताता है जितना वह सोचता है कि वह वसूल कर सकता है, जबकि ग्राहक इसका भुगतान करने के कारण व्यापारी के प्रति किसी तरह से एहसानमंद नहीं होता है। स्टूडेंट्स, ये निबंध कोरी एक कल्पना, हास्य और व्यंग्य का मिश्रण है। इस पूरी कहानी को जानने के लिए अपन ये पढ़ेंगे।
The this story was told to me by a friend. ये कहानी मुझको एक मित्र ने, ने सुनाई थी। कौन कह रहा है? ये इस पाठ का ऑथर यानी लेखक, यानी ये कहानी है वो मुझको एक मित्र ने सुनाई थी। It is my destiny, said he, to buy in the dearest markets and to sell if I succeed in selling at all in the cheapest. उसने मुझसे कहा, कौन? लेखक कह रहे हैं कि ये कहानी मुझे मेरे मित्र ने सुनाई, तो मेरे मित्र ने कहा, तो क्या कहता है कि ये मेरी किस्मत है कि जब भी कुछ खरीदता हूँ तो हमेशा महंगे से महंगा, और यदि बेचना हो तो बेचने में कामयाब हो ही जाऊँ तो भी बिल्कुल सस्ते भाव पर। यानी कहने का मतलब है कि जब भी मैं कुछ खरीदता हूँ तो हमेशा महंगे से महंगे भाव से खरीदता हूँ, और अगर किसी चीज़ को बेचना, बेचना हो तो बिल्कुल सस्ते भाव पर। ऐसा मेरा भाग्य है या किस्मत। डेस्टिनी मीन्स किस्मत या भाग्य। Usually indeed having tired of a picture or decorative article, I have positively to give it away. सामान्यतया ऐसा होता है कि किसी तस्वीर या कलाकृति से बुरी तरह बोर हो जाने के बाद किसी न किसी को तो इसे बेचना ही पड़ता है। डेकोरेटिव आर्टिकल मीन्स कलाकृति। Almost to make its acceptance by another a person favour to me. और खरीदने वाला जैसे मुझ पर मेहरबानी कर रहा हो, ऐसा लगता है कि जब मैं चीज़ को बेचता हूँ तो जो खरीदने वाला है वो इसे ऐसा लगता है कि मानो मुझ पर कोई मेहरबानी कर रहा हो। फेवर टू मी, मुझ पर मेहरबानी करना। बट लेकिन the other day was marked by an exception to this rule so striking that I have been wondering if perhaps the luck has not changed and I am after all destined to be that most enviable thing, a successful dealer.
लेकिन उस दिन ऐसा नहीं हुआ और मैं सोचता रहा कि कहीं मेरी किस्मत तो नहीं बदल गई है और आखिरकार मैं ऐसा सफल विक्रेता तो नहीं बन गया हूँ जिससे लोग ईर्ष्या करते हों। But the other day was marked by an exception to this rule. लेकिन उस दिन ऐसा नहीं हुआ। एक्सेप्शन मीन्स अपवाद। So striking that I have been wondering, कि मैं सोचता रहा। वंडर मीन्स सोचना या विचार करना, कि इफ परहैप्स, कि शायद the luck has not changed, कि मेरी किस्मत तो नहीं बदल गई है। एंड और I am after all, after all means आखिरकार, एंड आखिरकार I am destined to be that most enviable thing a successful dealer, कि मैं ऐसा सफल विक्रेता तो नहीं बन गया हूँ जिससे लोग ईर्ष्या करते हों। सक्सेसफुल डीलर सफल विक्रेता, जिसे एविटेबल थिंग जिससे लोग ईर्ष्या करते हों। एविटेबल मीन्स ईर्ष्या। It happened thus in drifting about the old curiosity shops of a cathedral city. ये इस प्रकार हुआ कि मैं उस चर्च वाले शहर में दुर्लभ वस्तुओं की दुकानों के बीच ऐसे ही घूम रहा था। About the old curiosity shop, दुर्लभ वस्तुओं की दुकानों के बीच, इन ड्रिफ्टिंग घूम रहा था। I came upon a portfolio of watercolor drawings, among which was one that to my eye would have been a possible Turner. तभी मुझे अचानक वाटर कलर चित्रों का एक थैला, या जिसको फाइल कह सकते हैं, जैसा कुछ दिखाई पड़ा। ये चित्र मेरी आँखों को महान कलाकार टर्नर का चित्र मालूम पड़ा। जब मैंने उस चित्र को देखा तो देखने पर मुझे लगा कि ये चित्र महान कलाकार टर्नर का चित्र है। Even if an earlier owner had not shared that opinion or hope. हालाँकि इसके बेचने वाले की निगाह में ये टर्नर का चित्र नहीं था। जो इस चित्र को बेच रहा था उस व्यक्ति की नज़र में ये टर्नर का चित्र नहीं था, यानी उसको पता नहीं था कि ये असली में महान कलाकार टर्नर का चित्र है भी या नहीं।
And said the magic name with all its initials so often placed in the wrong order beneath it. और टर्नर का नाम गलत क्रम में और संक्षेप में इसके नीचे लिखा हुआ भी था। Magic name with all its initials so often placed in the wrong order, गलत क्रम में और संक्षेप में, बीनीथ इट इसके नीचे लिखा हुआ था। How much is this? I asked scornfully. ये चित्र कितने का है? मैंने रुचि न दिखाते हुए पूछा। स्टूडेंट्स, यहाँ आई किसके लिए है? ऑथर, लेखक। लेखक का जो दोस्त है, जो कहानी सुना रहा है, ये उसके लिए आ रहा है। तो यहाँ कंफ्यूज नहीं हो कि ये लेखक के लिए आ रहा है या किसके लिए। ये कहानी है वो लेखक का मित्र, वो लेखक को सुना रहा है, तो ये आई लेखक के दोस्त के लिए आया है। तो कह रहा है कि हाउ मच इज दिस, ये चित्र कितने का है? I asked स्कॉर्नफुली, मैंने रुचि न दिखाते हुए पूछा। वेल, हाँ, सेड द डीलर, विक्रेता ने कहा, if it were a genuine Turner, यदि ये सचमुच में टर्नर का बनाया चित्र होता, it would be worth anything, तो इसकी कीमत कितनी भी हो सकती थी। क्योंकि वो इस बात को जानता नहीं था बेचने वाला कि ये महान कलाकार टर्नर का बनाया हुआ है भी या नहीं। तो उसने कहा कि यदि ये सचमुच में टर्नर का बनाया चित्र होता तो इसकी कीमत कितनी भी हो सकती थी। But let's say ten shillings, लेकिन हाँ अब इसकी कीमत दस शिलिंग है। You can have it for that, आप इसी कीमत में इसे खरीद सकते हैं। शिलिंग यहाँ मुद्रा का नाम है। But I don't mind if you don't because I am going to London next week. लेकिन यदि आप नहीं भी खरीदें तो मुझे परवाह नहीं है क्योंकि मैं अगले सप्ताह लंदन जा रहा हूँ। बट आई डोंट माइंड, मुझे कोई परवाह नहीं, इफ़ यू डोंट, यदि आप इसको न खरीदें तो, बिकॉज क्योंकि I am going to London next week, क्योंकि मैं अगले सप्ताह लंदन जा रहा हूँ। And should take it with me to get an opinion, और इस चित्र को ले जाऊंगा ताकि विशेषज्ञों से राय ले सकूं कि यह टर्नर की बनाई कलाकृति है या नहीं। ओपिनियन, राय लेना इनकी विशेषज्ञों से।
आई पॉन्डर्ड, मैंने विचार किया या मैंने गहराई से विचार किया। पॉन्डर मीन्स गहराई से विचार करना। Mind you I don't guarantee he added, उसने आगे कहा कि ध्यान रखिए मैं गारंटी नहीं लेता। तो बेचने वाला कहता है कि ध्यान रखिए मैं इसकी गारंटी नहीं लेता कि ये टर्नर की बनाई कलाकृति है या नहीं। I gave him the ten shillings, और मैंने उसे दस शिलिंग दे दिए, यानी वो कलाकृति चित्र मैंने खरीद लिया। By what incredible means I found a purchaser for the drawing at fifty pounds. There is no need to tell, for the point of this narrative resides not in bargaining with collectors but in bargaining with my own soul. अब ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि किस आश्चर्यजनक तरीके से मैंने एक ग्राहक ढूंढ लिया जिसने मुझे इस चित्र के पचास पाउंड दे दिए, क्योंकि इस कहानी का उद्देश्य ये बताना नहीं है कि मैंने कलाकृतियां खरीदने वालों से किस प्रकार सौदेबाजी की थी, बल्कि ये बताने में है कि मैंने कैसे अपनी आत्मा से सौदेबाजी की। बट what incredible means, किस आश्चर्यजनक तरीके से I found a purchaser, मैंने ग्राहक ढूंढ लिया, for the drawing at fifty pounds, कि मुझे इस चित्र के पचास पाउंड दे दिए। There is no need to tell, ये बताने की आवश्यकता नहीं है। फॉर क्योंकि the point of this narrative, क्योंकि इस कहानी का उद्देश्य resides not in bargaining with collectors, ये बताना नहीं है कि मैंने कलाकृतियां खरीदने वालों से किस प्रकार सौदेबाजी की। बार्गेन मीन्स सौदेबाजी करना, किससे? विद कलेक्टर्स, यानी कलाकृतियां खरीदने वाले, कलाकृतियां खरीदने वालों से किस प्रकार सौदेबाजी की। बट बल्कि ये बताने में है in bargaining with my own soul, कि मैंने कैसे अपनी आत्मा से सौदेबाजी की। बार्गेनिंग सौदेबाजी की, विद my own soul अपनी आत्मा से। The astonishing fact remains that I achieved a profit of forty nine pounds ten and was daily elated. I then began to think. और आश्चर्यजनक तथ्य तो ये है कि मुझे पूरे साढ़े उनचास पाउंड का फायदा हो गया और स्वाभाविक भी था कि मैं बहुत खुश हुआ। फिर मैं सोचने लगा।
The astonishing fact, आश्चर्यजनक तथ्य, रिमेन्स दैट ये है कि आई अचीव्ड ए प्रॉफिट, मुझे फायदा हो गया कितने का, फोर्टी नाइन पाउंड्स टेन, पूरे साढ़े उनचास पाउंड का। एंड वाज, क्योंकि टेन शिलिंग में वो खरीदी थी और पचास पाउंड में बेच दिया तो साढ़े उनचास पाउंड का फायदा हो गया। एंड वाज ड्यूली इलेटेड, और स्वाभाविक ही था कि मैं बहुत खुश था। ड्यूली मीन्स उचित रूप से या स्वाभाविक रूप से, इलेटेड खुश था। I then began to think, और फिर मैं सोचने लगा। बिगेन टू थिंक सोचने लगा। स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Have a nice day.